नमस्कार, आप देख रहे हैं जनभावना टाइम्स, आपके साथ मैं हूं अंकिता। प्रगति की राह पर अग्रसर पंजाब के मुख्यमंत्री भगवंत मान ने राज्य के विपक्षी दलों से बड़ा सवाल किया है। उन्होंने विपक्षी दल के नेताओं से पूछा है कि पंजाब पर पिछले कुछ सालों के दौरान तीन लाख करोड़ रुपए का कर्जा किस तरह से चढ़ गया। मुख्यमंत्री ने कहा कि पिछले कई वर्षों में पंजाब में ना तो मोहल्ला क्लिनिक बनाए गए और ना ही अच्छे स्कूल बनाए गए और ना ही किसी तरह के कोई विकास कार्य करवाए गए। ऐसी स्थिति में पंजाब पर इतना कर्ज बढ़ जाना समझ से बाहर की बात है। उन्होंने कहा कि सच्चाई ये है कि विपक्षी पार्टियों के नेता अपना कर्जा उतारने में लगे हुए हैं। उन्होंने कहा कि पंजाब सरकार ने भ्रष्टाचार के खिलाफ अभियान चलाया हुआ है और पंजाब से लूटी गई एक एक पाई वसूल कर सरकारी खजाने में जमा करवाई जाएगी। सीएम मान ने कहा कि अगर पंजाब को समृद्धि और खुशहाली के रास्ते पर लेकर आगे जाना है तो करप्शन पर सबसे पहले चोट करनी होगी, उस पर पूरी तरह से रोक लगानी होगी। मुख्यमंत्री मान ने कहा है कि पंजाब सरकार की भ्रष्टाचार विरोधी मुहिम तेज गति से आगे बढ़ रही है। हर रोज कोई ना कोई भ्रष्ट व्यक्ति को पकड़कर जेल भेज रहा है। इससे भ्रष्टाचार करने वालों के अंदर डर की भावना पैदा हुई है। मुख्यमंत्री की इन बातों से अब ये साफ हो गया है कि आने वाले दिनों में पंजाब की आम आदमी सरकार की ओर से भ्रष्टाचार के खिलाफ अपनी मुहिम को और तेज किया जाएगा। तो वहीं दूसरी तरफ अमृतसर में aam aadmi party के संयोजक और दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल ने साफ कर दिया है कि भ्रष्टाचार में जो भी शामिल होगा उसके खिलाफ सख्त कार्रवाई की जाएगी। सीएम मान ने भी भ्रष्टाचार को लेकर अपनी सरकार का रुख साफ कर दिया है। इस खबर पर आपकी क्या राय है, जरूर कमेंट करके बताइए। देश और दुनिया की तमाम खबरों को विस्तार से जानने के लिए आप हमारी वेबसाइट www.thejbt.com को लॉगिन कर सकते हैं। जुड़े रहिए जनभावना टाइम्स के साथ। नमस्कार।